अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी रमज़ान के लिए बहुत ही स्पेशल सी चार तरह की chutney की रेसिपीज़। तो imli की खट्टी मीठी chutney बनाएंगे, Momos chutney बनाएंगे, साथ में बनाएंगे हरी धनिया और नींबू की chutney, और इसी के साथ हम दही वाली स्पेशल सी chutney आपके साथ शेयर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो बहुत ही हॉट एंड स्पाइसी बिल्कुल बाजार जैसी टेस्टी मोमोज की chutney से इस मजेदार सी मोमोज की chutney को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो से तीन कप पानी उबालने के लिए रख दिया था। तो यहाँ पर आठ से दस मैंने सूखी वाली जो लाल मिर्च तीखी वाली आती है उसे मैंने लिया है। तो यहाँ पर जो बॉइलिंग हॉट वाटर है उसमें हम यहाँ पर इसको ऐड कर देंगे। तो उबलते हुए पानी में ही हमने इसको ऐड करना है। और इसी के साथ हम यहाँ पर चार से पांच मीडियम साइज के टमाटर ले लेंगे। अगर आपके पास बड़े साइज के हैं तो चार टमाटर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसको हाफ हाफ बीच से कट कर लिया है। तो इसे भी हम यहाँ पर उबलते हुए पानी में ऐड कर देंगे और अब हम इसको अच्छी तरीके से उबाल लेंगे। तो दो से तीन मिनट के लिए हमने इसको उबाल लिया है। जब एक उबाल इसमें आ जाएगा तो हम गैस की फ्लेम को कर देंगे लो टू मीडियम, और मीडियम फ्लेम पर हम इसको आठ से दस मिनट के लिए कुक होने देंगे। तो आठ से दस मिनट के बाद इसका जो छिलका है टमाटर का वो अच्छी तरीके से आराम से रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ पर अच्छी तरीके से हमने इसको बॉयल कर लेना है। अगर आपके पास सूखी वाली कश्मीरी लाल मिर्च हो तो आप उसको भी इसी स्टेज पर ऐड कर दें, उससे कलर भी बहुत अच्छा आता है chutney का और बहुत ज्यादा तीखापन भी नहीं होता है। लेकिन अगर आपके पास पाउडर्ड वाली कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है तो आप इसको थोड़ा आगे यूज करेंगे जब हम यहाँ पर chutney को बघारेंगे। तो यहाँ पर हम पाउडर्ड वाली यूज करेंगे, इसलिए यहाँ पर मैंने ऐड नहीं किया है। तो यहाँ पर बॉयल आ गया, गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब किसी चलने से या फिर इस तरीके के चम्मच से हम इसको निकाल लेंगे इन सारी चीजों को। तो आप चाहे तो इसको छान लें या फिर इस तरीके से स्ट्रेनर से निकाल लें। तो यहाँ पर इसको हम एक प्लेट में निकालेंगे और जब थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, छूने लायक हो जाएगा, तब हम यहाँ पर जो टमाटर के छिलके हैं उनका छिलका उतार देंगे। तो जिस तरीके से ठेले वाले बनाते हैं chutney मोमोज की, उसी तरीके से बिल्कुल बनाएंगे। तो बहुत ही हॉट एंड स्पाइसी होती है, बहुत तीखी चटपटी सी बनकर तैयार होती है, बहुत टेस्टी होती है। तो यहाँ पर इस तरीके से जो टमाटर के छिलके हैं उन्हें हम इस तरीके से ऊपर से सारे पील ऑफ कर देंगे। तो इनके छिलके उतारने के बाद हमने इसको ब्लेंड करना है। तो यहाँ पर सारे छिलके टमाटर के मैंने इस तरीके से रिमूव कर दिए हैं। तो यहाँ पर अब हम इसको मिक्सर में डालेंगे, लेकिन हम बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करेंगे। तो बिना पानी डाले हुए इसको हमने पीसना है मिक्सर में, ताकि इसका एक अच्छा सा स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार हो जाए। तो गाढ़ा सा पेस्ट हमें बनाना है, इसमें पानी ऐड मत करिएगा क्योंकि टमाटर में जो पानी होता है उससे ही अच्छी तरीके से ये ब्लेंड हो जाएंगे। और वैसे भी ये काफी सॉफ्ट हो गए हैं, बहुत आसानी के साथ ब्लेंड हो जाएंगे। तो इस तरीके से यहाँ हमने इसको पीस लिया है। तो ये देख लीजिए यहाँ पर कितना अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो बहुत ही अच्छा सा पेस्ट बनकर तैयार हो जाएगा। यहाँ पर मैंने इसको साइड पर रख देना है। अब हम लेंगे यहाँ पर एक पैन और उसमें हम डालेंगे दो टेबल स्पून यानी कि दो बड़े चम्मच भरकर ऑयल। तो दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल यूज किया है। तो जब यहाँ पर तेल अच्छी तरीके से गर्म हो जाएगा उसके बाद हम यहाँ पर बाकी के स्पाइसेस ऐड करेंगे।
तो एक मिनट बाद यहाँ पर ऑयल अच्छी तरीके से गर्म हो गया है। अब हम यहाँ पर इसमें ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून के करीब जीरा। तो जीरे से बहुत ही ज़बरदस्त सा टेस्ट आएगा। और इसी के साथ हम यहाँ पर इसमें ऐड कर देंगे जिंजर और गार्लिक। तो यहाँ पर दो बड़े चम्मच भरकर बारीक कटा हुआ लहसुन है और इसी के साथ हम यहाँ पर दो बड़े चम्मच भरकर बारीक कटा हुआ अदरक इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हल्का सा हम इसको सौटे कर लेंगे लहसुन को और बिल्कुल बारीक चॉप करिएगा। इसी के साथ मैंने यहाँ पर अदरक भी इसमें ऐड कर दी है। बहुत ही टेस्टी इस तरीके से हमारी chutney बनकर तैयार होती है। तो यहाँ पर इसको बिल्कुल हल्का सा सौटे करेंगे, बहुत ज्यादा इसको गोल्डन नहीं होने देंगे। तो यहाँ पर अच्छी तरीके से मैंने इसको फ्राई कर लिया है। अब यहाँ पर हमने जो टमाटर और मिर्च का पेस्ट बनाया था उसे हम ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर इसको डालने के बाद अच्छी तरीके से हम इसको इसमें मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर लहसुन और अदरक को मैंने 30 से 40 सेकंड के लिए ही बस रोस्ट किया है। तो बहुत ज्यादा इसको गोल्डन नहीं होने देंगे, तभी हम पेस्ट यहाँ पर इसमें ऐड कर देंगे। तो अब हम यहाँ पर इसको हाई फ्लेम पर अच्छी तरीके से दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। और इसके बाद हम यहाँ पर इसमें बाकी की चीजें ऐड करेंगे। तो जिस तरीके से ठेले वाले मोमोज की chutney बनाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर जो जो INGREDIENTS वो ऐड करते हैं वही हम यहाँ पर मिलाएंगे। तो यहाँ पर अच्छी तरीके से जो chutney हमारी इसमें हाई फ्लेम पर अच्छी तरीके से भुन गई है। तो अब हम यहाँ पर इसमें ऐड कर देंगे तीन छोटे चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। इससे बहुत ही अच्छा सा इसमें कलर आएगा। तो ठेले पर जब आप मोमोज खाते हैं उसके साथ जो chutney मिलती है बिल्कुल वैसा ही इसका कलर आएगा। तो कश्मीरी लाल मिर्च को जरूर से ऐड करिएगा। अगर आपके पास साबुत वाली ना हो तो इस तरीके से पाउडर ऐड कर सकते हैं। इससे बहुत ही अच्छा सा रेड कलर आएगा और ये बहुत ज्यादा तीखी भी नहीं होती है। तो यहाँ पर इसको ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक। तो एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर नमक ऐड किया है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी ऐड कर सकते हैं। और आधी छोटे चम्मच मैंने यहाँ पर शक्कर ऐड की है। आप शक्कर की जगह पर चाहें तो टोमेटो केचप भी ऐड कर सकते हैं, एक छोटा चम्मच। और साथ में एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर व्हाइट विनेगर यानी कि सफेद सिरका ऐड किया है। इससे chutney का टेस्ट भी बढ़ेगा और आप इसको लॉन्ग टाइम के लिए रखें तो ये जल्दी खराब भी नहीं होगी। तो आठ से दस दिन के लिए आप इसको आराम से रख सकते हैं फ्रीज में। और एक छोटा चम्मच डार्क सोया सॉस ऐड करेंगे और अब हम इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए लो फ्लेम पर और कुक कर लेंगे। तो यहाँ पर इसको हमें बहुत ज्यादा गाढ़ा भी नहीं रखना है और बहुत पतला भी नहीं रखेंगे, बिल्कुल एक मीडियम कंसिस्टेंसी का रखेंगे। जिस तरीके से हमें मोमोज के साथ chutney मिलती है उतनी ही कंसिस्टेंसी का, उतना ही थिकनेस का हम रखेंगे। तो यहाँ पर इसको अच्छी तरीके से मैंने कुक कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कितना ज्यादा इसका टेम्पटिंग कलर भी आया है, बहुत शानदार, और साथ में टेस्ट इसका लाजवाब है। तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी डालकर मैंने इसको और पका लिया है।
आप सबसे एक रिक्वेस्ट
रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक करें और अगर मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किया तो इसे एक बार सब्सक्राइब जरूर से कर लें ऐसी मजेदार रेसिपीज को फ्री में सीखने के लिए, और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में जरूर से शेयर करिएगा। तो यहाँ पर बहुत ही जबरदस्त सी हमारी मोमोज की chutney बनकर रेडी हो गई है। देखने में ही कितनी ज्यादा जबरदस्त लग रही है, इतना जबरदस्त इसका कलर आया है और खाने में तो लाजवाब है। इसको तो बहुत ही तीखी, चटपटी और बहुत ही मजेदार सी इजी, स्पाइसी और टेस्टी सी मोमोज की chutney बनी है, जिसे आप घर में बिल्कुल मार्केट जैसी बनाकर तैयार कर सकते हैं। बस आपने chutney बनाते टाइम इस बात का ध्यान रखना है कि आपके टमाटर लाल और पके हुए हों, इससे भी आपकी chutney का जो टेस्ट है और जो लुकिंग है बहुत ही अमेजिंग सी आएगी।
तो ये देखिए कितनी ज़्यादा गाढ़ी, टेस्टी और स्पाइसी सी हमारी मोमोज की chutney घर पर बनकर तैयार है। बहुत ही आसानी के साथ, बहुत ही इजी सी रेसिपी है, इससे आप ज़रूर से शेयर करें और अपने फीडबैक ज़रूर से मेरे साथ शेयर करिएगा। और आप इस जो chutney को एयर टाइट जार में फ्रीज कर सकते हैं, एक हफ्ते के लिए बहुत आसानी के साथ स्टोर कर सकते हैं। और जब आप मोमोज के साथ इसे एंजॉय करेंगे, बहुत ही ज़्यादा ही इसका टेस्ट डबल हो जाने वाला है। मोमोज का टेस्ट भी डबल हो जाएगा इस chutney के साथ और इस chutney का टेस्ट मोमोज के साथ डबल हो जाएगा। तो आप इसे मोमोज के साथ एंजॉय करिए या फिर आप एज अ साइड डिश किसी भी स्टार्टर के तौर पर आप इसको सर्व कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा ही टेस्टी और मज़ेदार सी रेसिपी है। तो बिल्कुल मार्केट में मिलने वाली chutney के जैसी इसका टेस्ट भी है और इसकी लुकिंग भी। तो जब मैंने इसको मोमोज के साथ खाया तो बहुत ही टेस्टी लग रही थी chutney. तो आपको मोमोज की अगर रेसिपी चाहिए तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकती हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं ऐसी ही किसी नई चटपटी मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, खाइए पिए मज़े करिए। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।
आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ इमली की खट्टी मीठी chutney की रेसिपी। इसको बनाना बहुत ही आसान है। अगर आप मेरे तरीके से बनाएंगे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके तो आपकी chutney बहुत आसानी से बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाएगी। बनाने के लिए मैंने इमली को भिगो कर रखा था चार घंटे के लिए। तो यहाँ पर मैंने ढाई सौ ग्राम इमली ली है। तो अब सबसे पहले हाथों को प्रॉपरली वॉश कर लेंगे और उसके बाद इस तरह से दबा दबा कर इसका जो पल्प है हम वो निकाल देंगे और जिसमें से मोटे मोटे पार्टिकल्स हैं इनको हम एक साइड पर रख लेंगे। तो यहाँ पर सारे मोटे पार्टिकल्स को मैंने अलग बॉल में ट्रांसफ़र कर लिया है। तो इसमें बीज वगैरह भी है और साथ में जो ऊपर के मोटे पार्टिकल्स हैं वो भी हैं। तो यहाँ पर आधा कप पानी हम डालकर इसमें से दोबारा हम इसका पल्प निकाल लेंगे क्योंकि अभी इसमें बहुत सारा गूदा अभी भी रहता है। तो अच्छे से निचोड़ कर हम ये सारी चीज़ें अलग कर देंगे, बीज वगैरह जो हैं और जो पल्प है हमारा यहाँ पर मिल जाएगा। और इसके बाद हम एक बॉल लेंगे और उसमें रख देंगे चलनी और उसके बाद जो पल्प था उसे हम इसमें छान लेंगे। तो ऐसा करने से क्या होगा, जो हमारे पास जो इमली का पल्प है वो बिल्कुल क्लीन हमें मिल जाएगा और इसमें जितने भी मोटे पार्टिकल्स वगैरह हैं वो रिमूव हो जाएंगे। तो यहाँ पर इस तरह से चलाकर मैंने इसको अच्छे से निकाल लिया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर थोड़े से मोटे पार्टिकल्स बचे हैं, इन्हें हम साइड में रख देंगे। और अब जो इमली का पल्प है इसे हम साइड में रखेंगे और बाकी के INGREDIENTS देख लेंगे। तो यहाँ पर हमने 500 ग्राम के करीब लिया है गुड़। आप इसे शक्कर में भी बना सकते हैं। तो जितनी इमली मैंने ली है यहाँ पर उसका डबल क्वांटिटी में मैंने गुड़ यूज़ किया है। और इसी के साथ मैंने 100 ग्राम डेट्स ली हैं। इससे हमारी chutney में एक अच्छा सा गाढ़ापन आएगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। साथ में यहाँ पर मैंने लिया है एक टेबल स्पून मगज़ यानी खरबूजे के बीज। इससे हमारी chutney का लुक बहुत अच्छा आता है। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं। और इसी के साथ मैंने यहाँ पर हाफ टी स्पून के करीब लिया है कलौंजी। ये भी ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें चाहे तो स्किप कर दें। और इसी के साथ मैंने यहाँ पर कुछ पाउडर्ड मसाले लिए हैं। तो यहाँ पर एक टी स्पून लिया है मैंने भुने हुए ज़ीरे का पाउडर और साथ में आधा चम्मच लिया है सफ़ेद नमक और इसी के साथ एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च लिया है और साथ में आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर लिया है, एक चम्मच लिया है मैंने काला नमक और एक पिंच मैंने रेड फूड कलर लिया है। आप चाहें तो डालें कलर या फिर अवॉइड भी कर सकते हैं इसे। तो इससे कलर जो हमारी chutney का बहुत अच्छा आता है। साथ में मैंने आधा कप शक्कर ली है, अगर इसमें ज़रूरत पड़ेगी थोड़ा मिठास कम लगेगी तो हम ऐड करेंगे वरना नहीं। तो यहाँ पर एक वैसल लिया है, उसमें सबसे पहले मैंने गुड़ को ट्रांसफ़र कर दिया है और गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे।
और गैस की फ्लेम को हम रखेंगे मीडियम पर। और यहाँ पर जितना मैंने गुड़ लिया है उसका आधा क्वांटिटी में मैंने यहाँ पर पानी डाला है। तो ढाई सौ एम के करीब यहाँ पर मैंने पानी डाला है। इसे डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फिर यहाँ पर जब ये गुड़ घुल जाएगा अच्छे से, तब हम इसमें बाकी के INGREDIENTS ऐड करेंगे। तो गैस की फ्लेम को मीडियम पर ही रखना है और गुड़ को अच्छे से मेल्ट होने देना है। तो आप देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पर ये गुड़ मेल्ट होने लगा है। और यहाँ पर हमारा जो गुड़ है वो सारा अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब जो इमली का पल्प था, यानी इमली का जो गूदा था, वो हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। इसको डालने के बाद हमने यहाँ पर जो खजूरें ली थी, उन्हें अच्छे से मिक्सर में डालकर पेस्ट बना लिया था, थोड़ा सा पानी डालकर। तो उसे भी हम यहाँ पर ऐड कर देंगे इसी स्टेज पर। और इसे डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स करेंगे और साथ में जो पाउडर्ड मसाले लिए थे हम, यहाँ पर वो सारे के सारे ऐड कर देंगे हम इसमें। और साथ में जो कलर लिया था उसे भी ऐड कर देंगे। कलर डालने से हमारी जो chutney का कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा अमेजिंग सा आता है। तो यहाँ पर इन सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिला दिया है। और इसी के साथ जो हमने यहाँ पर कलौंजी ली थी उसे भी हम ऐड कर देंगे। और इसके बाद हम गैस की फ्लेम को मीडियम पे रखकर छः से सात मिनट के लिए इसको पका लेंगे। ये chutney आप रमज़ान से पहले बना कर रख लें, रमज़ान में आपके ये बहुत ही काम आने वाली है। आप इसे पकौड़ों के साथ भी खा सकते हैं, चाट में इस्तेमाल कर सकते हैं, दही बड़ों के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा इसका टेस्ट अमेजिंग होता है और बहुत ज़्यादा मज़े की लगती है ये। तो यहाँ पर छः से सात मिनट के लिए हम इसको मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे और धीरे धीरे इसमें गाढ़ापन आने लगेगा। तो यहाँ पर जो शक्कर थी उसे भी हमने ऐड कर दिया है और यहाँ पर अच्छे से बॉयल आ चुका है इसमें। तकरीबन पाँच से छः मिनट हो चुके हैं इसको पकाते हुए और आप देख सकते हैं किस तरह का इसमें गाढ़ापन आ गया है। अब हम इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच लिया था कॉर्नफ्लोर, इसे दो टेबल स्पून पानी में घोल कर मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है। इससे हमारी chutney में बहुत ही अच्छा सा एक गाढ़ापन आएगा और बहुत ही ज़्यादा ये अमेजिंग सी लगेगी। तो यहाँ पर इसको डालने के बाद मज़ीद एक से दो मिनट हम इसे पकाएंगे। इस chutney को बनाने में आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है। अगर आप थोड़ी सी प्रिपरेशन करके रखें, आप इमली को चार घंटे पहले भिगो कर रख दें या चाहे तो आप गुनगुने पानी में या गर्म पानी में फ़ौरन से भिगो कर भी इसको बना सकते हैं। तो यहाँ पर एक अच्छा गाढ़ापन इसमें आ चुका है। अब हमारी chutney रेडी हो गई है। तो हमारी chutney में डिज़ायर्ड कंसिस्टेंसी आ चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। जो मगज़ थे यानी कि जो खरबूजे के बीज थे उन्हें भी हमने इसमें ऐड कर दिया है और इसे चलाकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमारी मज़ेदार imli ki chutney बनकर रेडी हो गई है। तो इस बार रमज़ान के लिए आप भी स्टेप बाय स्टेप मेरे मेथड को फॉलो करके imli ki chutney ज़रूर से बनाएं और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपकी chutney कैसी बनी। तो बहुत अच्छी सी, बहुत ज़्यादा इसमें थिकनेस आ गई है। ठंडी करने के बाद ये इस तरह से और भी ज़्यादा थिक हो गई है।
आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ hari chutney बनाने की रेसिपी। इसे आप दही भल्ले चाट में, पापड़ी चाट में, कटोरी चाट में, हर तरह की चाट में इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में किसी भी सब्ज़ी या दाल के साथ इसे आप अगर सर्व करेंगे तो आपके जो खाने का मज़ा है वो सौ गुना बढ़ जाएगा।
तो चलिए देख लेते हैं इस chutney को बनाने के लिए हमें क्या क्या सामान चाहिए और कितना चाहिए। तो सबसे पहले Hari chutney को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक मुट्ठी हरा धनिया लिया है और इसे मैंने प्रॉपरली वॉश करके इसका पानी निकाल दिया था। और इसी के साथ मैंने यहाँ पर पुदीना लिया है आधा मुट्ठी। तो जितनी धनिया ली है उसका आधा मैंने यहाँ पर पुदीना लिया है, फ्रेश मिंट लीव्स हैं। इसी के साथ मैंने चार से पाँच कलियाँ लहसुन की ली हैं, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग आता है। और साथ में मैंने यहाँ पर एक टीस्पून लिया है नमक, सफ़ेद नमक। तो इसे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और इसी के साथ मैंने यहाँ पर एक टीस्पून लिया है ज़ीरा, जो नॉर्मल ज़ीरा हम यूज़ करते हैं उसे ही यहाँ पर डालेंगे और इसको ज़रूर से डालिएगा, इससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। साथ में मैंने यहाँ पर चार हरी मिर्चें ली हैं। हरी मिर्चों को भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, तीन भी कर सकते हैं कम करके या पाँच भी कर सकते हैं। और इसी के साथ मैंने यहाँ पर आधा नींबू लिया है, जिसके बीज मैंने यहाँ पर निकाल दिए हैं। और साथ में मैंने दो टेबल स्पून पानी लिया है। आप chutney में ज़्यादा पानी मत डालिएगा, नहीं पतली सी हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने एक ब्लेंडर जार लिया है, जिसमें मैंने सबसे पहले धनिया को ट्रांसफ़र कर दिया है। और इसे डालने के बाद हम यहाँ पर इसमें पुदीना ऐड करेंगे। और साथ में जो हमने लहसुन की कलियाँ ली थी, उन्हें भी यहाँ पर हम डाल देंगे। तो जितने भी INGREDIENTS हैं, इन सबसे chutney जो हमारी बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर मैंने साथ में हरी मिर्चें भी डाल दिए हैं। और इसी के साथ हम ज़ीरा डाल देंगे। और साथ में जो मैंने नींबू लिया था, उसे हम उसका जूस यहाँ पर निचोड़ कर डाल देंगे। इससे क्या होगा, हमारी chutney हरी बनी रहती है। इसका कलर बहुत ही अच्छा सा आता है। यहाँ पर मैंने इसको भी निचोड़ दिया और साथ में दो टेबल स्पून पानी भी ऐड कर दिया है। अब हम इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे और जो यहाँ पर नमक हमने लिया था उसे भी हम साथ में ही ऐड कर देंगे। इससे अच्छे से स्मूथ ब्लेंड हो जाएगी हमारी जो chutney है। तो यहाँ पर तीस से चालीस सेकेंड तक मैंने इसको चला लिया है और उसके बाद देख लीजिए कितना अच्छा सा ये पेस्ट बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही ज़्यादा ये मज़े की chutney बनती है। अब दही बड़े बनाना हो, दही फुल्की बनाना हो या फिर चाट बनाना हो, आप इस chutney को ज़रूर से ट्राई करिएगा। दही भल्लो और चाट में डालने से इस chutney को इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा इन्हांस हो जाता है और मुश्किल से इस chutney को बनाने में पाँच मिनट लगते हैं। आप इस chutney को पूड़ी, पराठे, बेसन की रोटी या फिर दाल, सब्ज़ी किसी भी चीज़ के साथ सर्व करेंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्ट इसका अमेजिंग है, बहुत मज़ा आएगी आपको। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए और अगर चैनल पर नए हैं तो इसे वन
तो चलिए बनाते हैं स्पेशल सी दही वाली chutney जो कि कबाब और कटलेट के साथ सर्व की जाती है और रमज़ान में बहुत ही यूज़फुल होती है। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पर हम लेंगे एक मुट्ठी हरा धनिया और इसकी मैंने ऊपर की जो डंठल है वो निकाल दी है। साथ में एक मुट्ठी भरकर यहाँ पर हम पुदीना लेंगे, फ्रेश वाला हरा पुदीना लेंगे और दो से तीन हरी मिर्चें लेंगे हम और इसी के साथ हम यहाँ पर इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून नमक। तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हैं कम ज़्यादा। और तीन बड़े चम्मच यहाँ पर हम गाढ़ा जमा हुआ दही इस्तेमाल करेंगे। तो तीन बड़े चम्मच भर कर ऐड करना है, इससे बहुत ही टेस्टी बनती है chutney हमारी। साथ में लहसुन के क्लव्स हम यहाँ पर ऐड करेंगे चार से पाँच और एक छोटा चम्मच भरकर हम यहाँ पर नींबू का जूस ऐड करेंगे। तो इसे अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लेंगे और बिल्कुल फाइन इस तरीके से थोड़ा पतला पतला हमने इसको पीसना है। बहुत ही मज़ेदार सी हमारी chutney बनकर तैयार है। Thanks for watching.
Cook with gulnoor को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को भी ऑल कर दें, तभी मैं।